यास किचिन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे डोकला सैंडविच उसके लिए मैंने लिया है इंस्टेंट डोकला मिक्स इसमें सिर्फ पानी मिलाना है पानी मिलाके कुछ ऐसा दिखेगा इस पॉर्ट को हम तेल से ग्रीज कर देंगे अच्छे से साइड स्पी अच्छे से पॉर्ट को आधे तक भरेंगे यह ढोकला हमारा स्टीम होकर रेडी है इसको स्टीम करने के बाद यह इस तरह से रेडी है इसके किनारे चूड़ गए हैं इसका मतलब यह बिल्कुल सही बना है अब हम इसको डीमोल्ट करेंगे हमको यह स्लाइज में काटना है दो पार्ट में करना है इसको हम नाइफ से भी कर सकते हैं और थ्रेड से भी आज हम थ्रेड से करते हैं इसको हाफ बीच में रखना है थ्रेड को पूरा गोल ले जाएंगे फिर इसको एक साइड से खीचना ह और ऐसे करते हुए पूरा यह हमारा कट हो गया स्लाइस हमको चाहिए टमैटो केचप ग्रीन चटनी शुगर सरब इस पर हमने शुगर और वाटर मिक्स करके दो बॉइल किये हैं ग्रेट ग्रेट पनीर ग्रेट फ्रेश नारियल आप सुखा नारियल नारियल का चूरा भी ले सकते हैं अब हम इसमें शुगर सिरफ फिलाएंगे इस तरह से पूरा ढोकला अच्छे से गीला हो जाना चाहिए शुगर सिरफ सोक कराएंगे अब मस्त्री स्लाइज में भी करेंगे शुगर सिरफ पर सोक करेंगे और दूसरे वाले शुट्स में हम दूसरी स्लाइज में टमाटो केचप और ग्रेटेट हैगे तो डालेंगे शुट्स अब इसमें ग्रेटेट पनीर स्प्रेट करेंगे अब हम इसमें दूसरी स्लाइस टमैटर वाली रखेंगे इसमें राई कड़ी पते का तड़का लगाएगे का रड़ी और दुर्वा जखेंगे हाँ वर्वाईस गपगाँ